किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। आज के इस वीडियो में हम lahsun ki kheti के बारे में विस्तार से बात करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपको lahsun ki kheti के लिए किसी अन्य वीडियो को देखने की आवश्यकता नहीं होगी। आप lahsun ki kheti से ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा किस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए वीडियो में विस्तार से जानकारी दी गई है। हमारे इस वीडियो के मुख्य बिंदु होंगे लहसुन के लिए खेत तैयार, बुआई करने का उन्नत समय, मिट्टी का चुनाव, उन्नत किस्में, प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता, बुआई करने का तरीका, बीज उपचार, बुआई के समय खाद का प्रयोग, सिंचाई, खाद डालने का शेड्यूल, कीट और रोग प्रबंधन, खरपतवार प्रबंधन, कंद का आकार कैसे बढ़ाए, पीलापन कैसे दूर करें, सावधानियां, लहसुन को बाहर कब निकालें, लहसुन की कटाई और स्टोरेज। किसान भाइयों, यह वीडियो में हम विस्तार से बात करेंगे, इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, पर आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखना और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटे का निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए। किसान भाइयों, अब वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं खेत की तैयारी किस प्रकार करें। तो जब बरसात की फसल से आपका खेत खाली हो जाए तब आपको दो बार खेत की अच्छे तरीके से जुताई करना चाहिए और फिर कुली पटा चलाकर खेत को समतल कर ले। आप चाहे तो रोटोवेटर भी चला सकते हैं। अगर आपके पास गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट हो तो खेत की तैयारी के समय आप उसका प्रयोग भी कर सकते हैं। अगले नंबर पर हम बात करते हैं बुआई करने के उन्नत समय के बारे में। अगर आपका खेत बरसात की फसल से जल्दी खाली हो जाता है तो आप लहसुन की जल्दी बुआई भी कर सकते हैं, लेकिन लहसुन की बुआई के लिए सितंबर और अक्टूबर महीना सबसे परफेक्ट महीना माना जाता है। lahsun ki kheti के लिए तापमान 15 डिग्री सेल्सियस से 35 से 40 डिग्री सेल्सियस तक होना चाहिए। अब हम बात करते हैं मिट्टी के बारे में। तो आप lahsun ki kheti काली मिट्टी, दोमट मिट्टी, हल्की दोमट या फिर लाल मिट्टी में भी आसानी के साथ कर सकते हैं। lahsun ki kheti के लिए मिट्टी का पीएच मान 5.5 से 7 तक होना चाहिए। अगर हम बात करें उन्नत किस्मों के बारे में तो हमारे क्षेत्र में ऊटी, जीटू, रियावन, आमेटा और विदिशा इन वेराइटियों की बुआई सबसे ज़्यादातर की जाती है। अगर आप ऊटी लहसुन की बुआई करते हैं तो आपको लहसुन का बीज तमिलनाडु से मंगवाना पड़ेगा, परंतु ऊटी लहसुन की अगर आप खेती करते हैं तो फिर उससे जो लहसुन निकलेगा उस लहसुन को आप घर पर ज़्यादा दिनों तक स्टॉक करके नहीं रख सकते हैं। अब हम प्रति एकड़ बीज की आवश्यकता की बात करें तो ये कलियों की साइज़ के ऊपर डिपेंड करता है। अगर कली की साइज़ छोटी है तो उसमें बीज की मात्रा कम लगेगी और अगर कली की साइज़ ज़्यादा बड़ी है तो उसमें बीज की मात्रा ज़्यादा लगेगी। लेकिन अगर हम एवरेज बात करें तो प्रति एकड़ 160 से 170 किलो लहसुन के बीज की आवश्यकता होती है। लहसुन की बुआई आप सीड ड्रिल से भी कर सकते हैं और मजदूरों से चौपाई करवा के भी कर सकते हैं। अगर आप चौपाई करवा के बुआई करते हैं तो लहसुन का बीज कम लगता है और Lahsun Ka kand भी उससे बड़ा बनता है। लहसुन की बुआई से पहले आपको लहसुन की कलियों का फंगीसाइड से बीज उपचार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप बिना बीज उपचार के लहसुन की बुआई कर देते हैं तो लहसुन में फंगस से होने वाली कई प्रकार की रोग आपको देखने को मिलेगी। फंगीसाइड के रूप में आपको बी एस एफ जेलोरा के सबसे अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, तो आप जेलोरा का ही प्रयोग करें। अगर बात करें बुआई के समय प्रयोग किए जाने वाले खादों के बारे में, तो बुआई के समय आपको नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाश युक्त खादों का ही प्रयोग करना चाहिए। इसके लिए आप एन पी के बारह बत्तीस सोलह का प्रयोग कर सकते हैं या फिर आप डी ए पी अठारह छियालीस जीरो खाद के साथ एम ओ पी खाद यानी कि म्यूरेट ऑफ पोटाश को प्रयोग भी कर सकते हैं। और बुआई के समय आप सिंगल सुपर फास्फेट दानेदार या फिर पाउडर का प्रयोग जरूर करें। अगर बात करें सिंचाई की तो लहसुन में आपको आवश्यकता अनुसार ही सिंचाई करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा जल्दी या फिर ज़्यादा सिंचाई करते हैं तो उससे लहसुन में पीलापन आ जाता है। तो जब आपके ज़मीन में नमी खत्म हो जाए तभी आपको लहसुन में सिंचाई करना चाहिए। अब हम खाद डालने के शेड्यूल के बारे में बात करें तो आपको लहसुन में टोटल चार बार खाद डालने की आवश्यकता होती है, जिसमें से पहला खाद आपको लहसुन उगने के 25 से 30 दिनों के बाद देना चाहिए। उसमें आपको प्रति एकड़ 30 किलोग्राम यूरिया, 5 किलोग्राम बायोविटा दानेदार, 1 किलोग्राम ह्यूमिक एसिड पाउडर और 3 किलोग्राम एन पी के उन्नीस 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 का प्रयोग करना चाहिए। दूसरा खाद आपको लहसुन उगने के 45 से 50 दिन के बाद देना चाहिए। उसमें आपको 25 kilogram urea, 5 kilogram bentonite sulphur और 5 किलोग्राम माइक्रोराइजा प्रति एकड़ के हिसाब से देना चाहिए। और जब आपका लहसुन की फसल पैंसठ से सत्तर दिन के आसपास की हो जाती है तब आपको 10 किलोग्राम इफ्को सागरिका, 20 किलोग्राम कैल्शियम नाइट्रेट और 3 किलोग्राम जीरो बावन चौंतीस प्रति एकड़ के हिसाब से जड़ों के पास देना चाहिए। उसके अलावा किसान भाइयों, जब आपके लहसुन में आधे कंद का विकास हो जाए तब आपको तीन किलोग्राम एन पी के जीरो जीरो पचास और एक किलोग्राम बोरान खाद का प्रयोग करना चाहिए।
किसान भाइयों, अगले नंबर पर हम बात करते हैं कि लहसुन में कीट और रोगों को कंट्रोल कैसे करें। तो लहसुन की फसल में अगर आप थ्रिप्स, फंगस और जड़ में कीड़े को कंट्रोल कर लेते हैं तो आपके लहसुन में किसी भी प्रकार का कोई रोग नहीं लगेगा, क्योंकि लहसुन की फसल में जितने भी रोग लगते हैं उनके प्रमुख कारण ये तीन ही होती हैं। तो इसके लिए आपको 15-20 दिनों के अंतराल के बाद लहसुन में कीटनाशक और एक फंगिसाइड का स्प्रे करना चाहिए। कीटनाशक का स्प्रे करने से फ़ायदा यह होगा कि लहसुन में अगर थ्रिप्स लग रहे हैं या फिर किसी अन्य प्रकार के रस चूसक कीट लग रहे हैं तो वह कंट्रोल हो जाएंगे और फंगिसाइड के प्रयोग से लहसुन में फंगस से अगर कोई सा भी रोग लग रहा है तो वह कंट्रोल हो जाएगा। अगर हम सबसे बेस्ट कीटनाशक की बात करें तो आप सिजेंटा अलिका, सिजेंटा पॉलीट्रिन, सिजेंटा की कराटे, बायर कंपनी की लेजेंटा, बायर जंप और गार्डा पुलिस का प्रयोग कर सकते हैं। अगर हम बेस्ट फंगिसाइड के बारे में बात करें तो आप टाटा की ताकत, यूपीएल की साफ, टाटा की मास्टर, सिजेंटा की रेडोमिल और धानुका की कोनिका फंगिसाइड का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके अलावा किसान भाइयों, आप किसी अन्य कंपनी के कीटनाशक और अन्य कंपनी की फंगिसाइड का प्रयोग भी कर सकते हैं। और जड़ में जो कीड़ा लगता है उसको कंट्रोल करने के लिए आप लहसुन में सिंचाई करते हैं उस समय आपको पानी के साथ क्लोरोपाइरीफास 50% चलाना चाहिए, जिससे क्लोरोपाइरीफास से 50% जड़ों में जाएगा और जड़ों में कीड़ा लग रहा है तो उसको खत्म कर देगा। अगले नंबर पर हम खरपतवार प्रबंधन की बात करें तो लहसुन में खरपतवार को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप खरपतवार को कंट्रोल नहीं करते हैं तो उससे आपकी पैदावार 20 से 30 प्रतिशत तक कम हो सकती है। अगर आप निराई गुड़ाई से खरपतवार को कंट्रोल करते हैं तो वह बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, लेकिन अगर आप केमिकल से खरपतवार को ख़त्म करना चाहते हैं तो बुआई के पहले आप पेंडामेथिलिन का स्प्रे करके खरपतवार को कंट्रोल कर सकते हैं, या फिर बुआई के 20-25 दिनों के बाद आप ऑक्सीफ्लोरफेन केमिकल वाली दवाओं का प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके लिए अडामा की डेकेल खरपतवार नाशक सबसे बेस्ट रहेगी। अगले नंबर पर हम बात करते हैं लहसुन के कंद का आकार कैसे बढ़ाए और कंद में चमक कैसे बढ़ाए। तो कंद का आकार बढ़ाने के लिए आप प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का प्रयोग करें। जब आपके लहसुन में आधे कंद का विकास हो जाए तब आपको लहसुन में प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का स्प्रे करना चाहिए। प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के लिए आप Syngenta cultar, B S F Liocin या फिर गार्डा के चमत्कार का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा लहसुन में 90 दिन की अवस्था पर अगर आप एक बार जीरो जीरो पचास और बोरान का स्प्रे भी करते हैं तो इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा और lahsun Ka kand बड़ा और चमकदार बनेगा। इसके अलावा किसान भाइयों के द्वारा लहसुन में पीलापन की शिकायत बहुत ज़्यादा आती है, तो लहसुन में थोड़ा बहुत पीलापन तो स्वाभाविक तौर पर आता ही है। अगर आप अगर आपके लहसुन में ज़्यादा पीलापन आता है तो उसके लिए आपको लहसुन में पानी के साथ क्लोरोपाइरीफास से चलाना चाहिए और एक कीटनाशक और एक फंगिसाइड का आपको थोड़े थोड़े दिनों के अंतराल पर स्प्रे करते रहना चाहिए। और किसान भाइयों, आपको आवश्यकता अनुसार यूरिया का प्रयोग भी करना चाहिए, क्योंकि नाइट्रोजन की कमी के कारण भी पौधे में पीलापन आ सकता है। अगर हम बात करें lahsun ki kheti में सावधानियों के बारे में, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप लहसुन में ज़्यादा जल्दी जल्दी सिंचाई ना करें, क्योंकि उससे lahsun me pilapan आ सकता है। और यूरिया का आप ज़्यादा मात्रा में प्रयोग ना करें, आवश्यकता अनुसार ही आप यूरिया डालें। और रोगों के लिए आप समय समय पर स्प्रे करते रहे। लहसुन पकने के बाद आपको जल्दी से उसको बाहर निकाल लेना चाहिए, क्योंकि अगर लहसुन पकने के बाद अगर आप सिंचाई कर देते हैं या फिर ज़्यादा दिनों तक ज़मीन में उसको रखते हैं तो उससे लहसुन ख़राब हो सकता है, लहसुन दातला हो सकता है। और लहसुन की कटाई करने के बाद आप लहसुन को बोरियों में भरकर ठंडी जगह पर स्टोरेज करें, जिससे आप लहसुन को ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके रख सकते हो और भाव आने पर बेच सकते हो। तो किसान भाइयों, यह थी वीडियो पूरी lahsun ki kheti के बारे में। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। और इस वीडियो के बाद आपका अगर कोई सवाल छूट गया है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए किसान भाइयों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।